जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel naukari tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे आप निरंतरता के साथ जीवन में कुछ करने का सोचते भी होंगे। इसी बीच आपको बता दें, बिहार में T R E one, T R E two संपन्न हुआ, आए दिन बहाली देखने को भी मिल रहा है। इसी बीच कोई भविष्य में भावी शिक्षक बनना चाह रहे हैं और खासकर बिहार में बनना चाह रहे हैं, तो बिहार में बनना चाह रहे हैं और बनने की जो प्रक्रिया होती है कि आप डीएलएड किए हो, टेन प्लस टू के बाद डीएलएड दो साल वाला, या ग्रेजुएशन या पीजी के बाद बीएड किए हो, तो उसी के दरमियान में आपको मैं बता दूं, आवेदन के लिए पेपरों के माध्यम से बता दिया गया कि आपका तीन जून सॉरी तीन मई से तीन मई से आपका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। यानी बीएड कौन-कौन कर सकता है, अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, मैं आपको एक चीज बता दूं, आपको देखिए आवेदन का मैं बता देता हूं, अगर आपके घर में भी कोई शिक्षक बनना चाह रहा है और उसने उसने अगर ग्रेजुएशन किया हुआ है, यानी मैंने क्या बोला, ग्रेजुएशन किया हुआ है, ग्रेजुएशन किया है या या पीजी किया हुआ है, ये दोनों में से कोई किए हुए हैं तो आप बीएड कर सकते हैं। और बीएड कितने साल का होता है? दो साल का होता है। बीएड कितने साल का होता है? दो साल का होता है। और बिहार राज्य से अगर बीएड कर रहे हैं, अदर स्टेट में तो आप घर बैठे पैसा दे के बीएड होगा, लेकिन बिहार से, बिहार में आप या तो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले या चाहते हैं गवर्नमेंट कॉलेज से करें, यानी सरकारी कॉलेज से करें, तो आपको बीएड का एग्जाम देना होगा। आप बात को समझिएगा, बीएड का एग्जाम देना होगा। आप अगर फेल भी हो जाते हैं, मार्क्स कम भी आता है, तो भी आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। और नहीं पैसा कम है, अच्छे नंबर से अगर बीएड एग्जाम पास करते हैं तब तो बिहार के सरकारी बीएड कॉलेज से आप बीएड कीजिए दो साल वाला। इसके बाद आप एग्जाम पास करके बीएड करने के बाद फिर आप सीटेट क्वालिफाई कर जाइएगा या बिहार सरकार का एसटीटी क्वालिफाई कीजिएगा, फिर बिहार में आप शिक्षक बन जाएंगे। तो ये प्रक्रिया मैंने ऐसा इसलिए बोला है क्योंकि कुछ को बीएड करने का मन भी होगा। तो इसी बीच जो न्यूज निकल के आया है, मैं आपको बता दूं, मैंने थंबनेल में भी डाला था कि बिहार में शिक्षक बनने का सुनहरा अवसर। तो बीएड प्रवेश के लिए आवेदन तीन मई से और परीक्षा पच्चीस जून को होगा। अभी पता है कि आम लोकसभा चुनाव चल रहा है, चार जून को रिजल्ट आना है, तो चार जून के बाद ही सभी प्रक्रिया होगा। या बीपीएससी टीआरई थ्री का एग्जाम भी दस से ग्यारह बारह जून को संभावित है। इसी बीच अगर कोई बीएड करना चाह रहा है तो आपको मैं बता दूं, आज डेट हो गया कितना, मैं आज डेट बता दूं, आज डेट हो गया एक मई, यानी तीन मई से आपका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। तो सभी डॉक्यूमेंट रख लीजिएगा। डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा कहेंगे तो उस पर मैं वीडियो बना दूंगा। फिलहाल इतना जान लीजिए, राज्य के राज्य के सरकारी और नियत निजी बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए आवेदन तीन मई से शुरू हो जाएगा। आज एक हो गया, कल दो, परसों तीन। तीन मई से आपका बीएड के कॉलेजों में एडमिशन लेने के लिए आपको एग्जाम देना पड़ेगा। फिर से बोल रहे हैं बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन, तो इसके लेके पहले फॉर्म भरिए और तीन मई से आपका आवेदन स्टार्ट है। और इस बार जो बीएड का एग्जाम जो करवा रही है वो ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा, उन्हीं के अंदर में मिला हुआ है। तो ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय ने मंगलवार को नया शेड्यूल जारी किया है। ऑनलाइन आवेदन 26 मई तक लिया जाएगा, यानी तीन मई से स्टार्ट होगा परसों से और 26 मई तक लिया जाएगा। विलंब शुल्क के साथ 27 मई से विलंब शुल्क यानी लेट कर गए, यानी आप मान लीजिए रजिस्ट्रेशन कर दिए, आप शुल्क नहीं जमा किए हुए हैं, तो भी विलंब शुल्क के साथ आप 27 मई से 2 जून तक आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन लेट नहीं जाना है, आप इतना जान लीजिए कि 26 मई तक आपको आवेदन कर देना है अगर बिहार में शिक्षक बनना है तो बीएड में एडमिशन के लिए। आवेदन में सुधार और पंजीयन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 4 जून तक है, ठीक है। लेट फाइन के साथ 17 जून को एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा और प्रवेश परीक्षा 25 जून को तय है। यानी आपका कल यानी परसों से आपका आवेदन स्टार्ट होगा, 26 मई तक लास्ट डेट है। आप विलंब शुल्क में न जाए, ठीक है, और कोई भी गलती न करें। मैट्रिक का मार्कशीट के या इंटर के इसके आधार पर फॉर्म डाल लीजिएगा। आपका एग्जाम 25 जून को होगा। कब होगा याद रखिएगा, 25 जून को होगा। तो जितने भी साथी बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप, मैं फिर से बोल दूं, बीएड कर लीजिएगा। मैंने आपको बता भी दिया, आप अगर ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन या पीजी किए हुए हैं, शिक्षक बनना चाह रहे हैं तो बीएड कर लीजिए। दो साल का होता है और इसके लिए बिहार में बीएड का एग्जाम होगा। इसके लिए फॉर्म तीन मई से स्टार्ट होगा, फॉर्म भर लीजिएगा, अच्छे से एग्जाम कीजिएगा। इसके बाद जब आप पास होते हैं तो अंक के आधार पर आपको प्राइवेट कॉलेज या गवर्नमेंट कॉलेज दोनों में से जो मिलेगा वो आपको हम बताते रहेंगे, ठीक है। यही आज की जानकारी थी। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के बीच, अपने भाई बहन के बीच जो भी शिक्षक बनना चाह रहे हैं उनको बता दीजिएगा कि बीएड के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए तीन मई परसों से आपका आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत।